सिंगु बाडर पर गर में से बचने के लिए किसारों ने बास का घर बनाया जिसमें पंक्खे कूलर एलेडी सबसुधाएं तयार की सिंगु बाडर पर आप देख सकते हैं कि सारों ने बाज़ का यह घर बनाया हुआ है और बाज़ का यह घर किसारों ने अपने हाथों से नहीं बनाया बलकि इसके लिए उत्तर प्रदेश से इस काम में महारत रखने वाले कारीगरों को बुलाये गये था और उन कारीगरों के द्वारा इस तरह के मकान तयार किये जा रहे हैं इसमें हवा भी आरपार होती रहेगी हलका वेटिलेंशन भी होता रहेगा और छट से बारिश में किसी भी तरह का पानी आदी नहीं आएगा सड़क के उपर ये बनाया गया है तो जमीन से भी गर्मी ना आये इसके लिए इन्होंने चारपाई का इंतिजाम किया हुआ है के एफसी मॉल के पास में ये सड़क के बिलकुल उपर बनाया गया है जिस सड़क पर गाड़िया फ़राटे भरते थी आज यहाँ पर इस तरह के मकान बने हुए हैं इस मकान में इन्होंने पंके भी लगाए हुए हैं कोलर भी लगा रखा है एलेडी और सबसुधायन लगाई गई हैं किसानों का कहना है कि जब तक तिनों करसी कारून के इंसरकार वापस नहीं लेगी तब तक वे यहां से नहीं जाएंगे परबंद कर लिया है जो मकान की बात है मकान हमने बना लिया है और पानी पूने की कोई समस्या नहीं है पानी बहुत है कोई भी डिक्कत नहीं है खाने पिनेगी सब अपरबंद है हमारे बात लोगर दरीए ऐे कोई कि बात